नमस्कार दोस्तों, स्वागत आपका हमारे चैनल पे। देखिए, हम बात करने वाले हैं patwari exam को लेके, क्या रहेगी इसकी cut off. बहुत बड़े सर्वे के बाद, बहुत बड़े सर्वे के बाद एक cut off है वो मैं आपको बताने वाला हूं। लगभग आप ये मान लो कि जो राजस्थान स्टाफ सिलेक्शन बोर्ड जो cut off आपकी जारी करेगा वही cut off मैं आज आपको बताने वाला हूं। इससे ऊपर नीचे कुछ नहीं होने वाला, cut off यही रहेगी। अगर हम बात करें नॉर्मलाइजेशन की तो वो भी आपको यहाँ पे बताया जाएगा कि भी क्या चल रहा है नॉर्मलाइजेशन को लेके, क्या नॉर्मलाइजेशन होगा या नहीं होगा, और होगा तो किसको इस चीज़ का नुकसान होगा। तो देखिए, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं cut off को लेके, और रिजल्ट है वो भी आपका देखिए लगभग आप मान के चल सकते हो कि 15 से 20 तक आ सकता है। मतलब बताया जैसे जो हरिप्रसाद शर्मा जी उन्होंने बताया था उस हिसाब से 15 से 20 दिसंबर तक आपका रिजल्ट भी रिलीज कर दिया जाएगा। तो cut off की हम बात कर लेते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं एसटी वालों की कि भाई एसटी की cut off है वो कितनी जा सकती है। तो एसटी में जिसके भी लगभग आप मान के चलो कि 180, 180 से लगभग 185 के बीच में है वो बंदा सेलेक्ट है। आप इतना मान सकते हो कि भाई हाँ इतनी ही cut off है वो रहेगी। 180 से 185 के बीच में जिसके हैं वो सेलेक्ट है। फिर हम बात कर लेते हैं एससी वालों की, भी एससी की cut off है वो क्या रहेगी। तो एससी की जो cut off है वो लगभग इतना मानो आप कि किसी के 190 है, 190 से एक सौ पचानवे तक है वो सेलेक्ट है, ठीक है, 190 से एक सौ पचानवे तक, ठीक है। फिर अगर हम बात करें यहाँ पे कि जो ईडब्ल्यूएस वाले हैं, ईडब्ल्यूएस की मेरिट इसमें कितनी रह सकती है, तो ईडब्ल्यूएस की थोड़ी मतलब इनसे तो देखो हाई रहेगी, लेकिन ओबीसी से इसकी कम रहेगी। तो इसकी
कोई डाउट हो या कोई कंसेप्ट ना समझ में आए, बोर्ड हो या जेईई नीट, पढ़ाई में कोई भी दिक्कत आ रही हो, उसका सॉल्यूशन है Filo ऐप। अपने डाउट को किसी भी टाइम क्लियर करें इन these three easy step. सबसे पहले इस ऐप को प्ले स्टोर या ऐप स्टोर से डाउनलोड कर लें। अपने फोन नंबर से इजीली साइन अप कर लें। अपने क्वेश्चन का पिक्चर लें या उसे टाइप करके सबमिट कर लें और Filo आपको 60 सेकंड में इंडिया के टॉप एक्सपर्ट से लाइव कॉल पे कनेक्ट कर देगा। So guys it's simple, have any question then ask Filo. इस ऐप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप इसे डाउनलोड कर लें।
लगभग आप इतना मान सकते हो कि किसी के, किसी के अगर दो सौ, 200 से 205 के बीच में है वो बंदा सेलेक्ट है भाई, ठीक है। फिर रहेगी अपनी एमबीसी वालों की, एमबीसी वालों की लगभग आप मानो कि 204 से 208 के बीच में, ठीक है, 204 से 208 के बीच में। फिर अगर हम बात करें अपना जो ओबीसी वाले हैं उनकी, ओबीसी वालों की cut off थोड़ी हाई रहेगी, लगभग आप इतना मान सकते हो कि 210 से 215, 215 के बीच में, ठीक है। मान लीजिए किसी के 105 से 107 के लगभग हैं, वो बंदा सेलेक्ट है, ठीक है। और फिर आ गया अपना जनरल, जनरल वालों की लगभग आप मान सकते हो कि भी 216 से 220 तक इतनी ही cut off रहेगी। 216 से नीचे cut off है जनरल की नहीं, नहीं रहने वाली, मतलब 108 किसी के अगर हैं तो ही आपका सिलेक्शन जनरल में होगा, बाकी कोई चांस नहीं है। फीमेल की अगर हम बात करें तो लगभग आप इनसे इतना कर सकते हो कि भी अगर किसी फीमेल के 208 से 212 के बीच में है तो वो मतलब सेलेक्ट है, इतना मान सकते हो आप। लगभग इतना ही फ़र्क हर कैटेगरी में आप कर सकते हो। अगर हम बात करें नॉर्मलाइजेशन की, तो नॉर्मलाइजेशन जैसा कि हरिप्रसाद शर्मा ने पहले बोला था कि ज़रूरत पड़ी तो हम नॉर्मलाइजेशन करेंगे और सूत्र है उसको गुप्त रखा जाएगा। मतलब ये नहीं बताएंगे कि भाई किसके हमने कितने नंबर दिए, किसी को हम 50 भी दे सकते हैं, किसी को हम 2 भी नहीं देंगे। तो वो ये जब रिजल्ट आएगा तो वो पता चल जाएगा आपको भी कि अगर इसमें स्कैम होना है तो नॉर्मलाइजेशन होगा और सूत्र गुप्त रखा जाएगा, ठीक है। तो ये मेन चीज़ है, ठीक है। और अगर मतलब रिजल्ट की अगर हम बात करें तो वो 15 से 20 तक आपका आ जाएगा। बाकी आपकी क्या राय है, क-, मतलब कब तक नॉर्मलाइजेशन होगा या नहीं होगा, cut off कितने जा सकती है, वो ज़रूर बता दें।